जब भी कोई आदमी सियासत में आता है, जिस व्यक्ति से उसका सबसे पहले सामना होता है वो होता है ज्योतिषी। कोई ज्योतिषी गणना करने वाला आदमी नहीं, सड़क चौराहों पे बैठे हुए तथाकथित सेल्फ मेड ज्योतिषी। मतलब आपको आपका हुलिया देख के, आपका स्टेटस देख के भविष्यवाणी करके भविष्य दिखा देंगे। आपको बता देंगे भैया सभासद तक पहुंच सकते हो, इससे ज्यादा उम्मीद नहीं है, या बहुत ज्यादा तो नगर पालिका अध्यक्ष, बहुत ज्यादा तो मेयर, इससे ज्यादा उम्मीद नहीं है। और अगर कोई भविष्य वक्ता बहुत ही ज्यादा आप पे मेहरबान है या उसके सामने आप अरमानी का सूट पहन के पहुंच गए हो, तब वो आपका कैरियर सांसद तक उड़ा देगा। आपको बता देगा भैया विधायक और सांसद भी बन सकते हो। इतनी पहुंच होती है ऐसे भविष्यवक्ताओं की। लेकिन मुझे पढ़कर बड़ा आश्चर्य हुआ कि जब Narendra Modi केवल जिला कार्य समिति के नेता थे, तभी आज से तीन दशक पहले एक आदमी ने Narendra Modi से कहा था तुम देश के प्रधानमंत्री बन जाओगे। इतनी तगड़ी भविष्यवाणी, और वो भविष्यवाणी सच भी हो गई। नरेंद्र भाई सच में इस देश के प्रधानमंत्री हो गए। तब तो उस व्यक्ति का नाम जानना बहुत जरूरी हो जाता है जिसने Narendra Modi को इस देश के प्रधानमंत्री बनने का भविष्य उसी समय दिखा दिया था। और एक बात और कह देता हूं, video के अंत में जब मैं उस व्यक्ति का नाम बताऊंगा, वो सुन के आपके मन में जो भी भावना आएगी वो आप कमेंट सेक्शन में व्यक्त जरूर करिएगा। कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा कि आपको इस व्यक्ति का नाम सुनने के बाद कैसा लगा। असल में Narendra Modi को उनका भविष्य दिखाने वाला ये आदमी खुद भी नेता ही था। नेता जिसकी मां महात्मा गांधी की धुर समर्थक थी, इतनी बड़ी समर्थक कि लोग उन्हें भी कस्तूरबा गांधी की ही तरह बा कह के पुकारते थे। नेता जिसकी मां ने मरने से पहले उसे वसीयत में दस हजार किताबें दी थीं, जिन किताबों में गीता, कुरान, बाइबल जैसी बड़ी-बड़ी किताबें हैं जो आपका जीवन बदल सकती हैं। नेता जिसने अपने कैरियर की शुरुआत बैंकिंग से की थी। नेता जो Politics में आना ही नहीं चाहता था, केवल गणित का गुणा भाग करना चाहता था। नेता जिसकी रुचि गणित के गुणा भाग में थी, लेकिन उसने स्नातक माइक्रोबायोलॉजी सब्जेक्ट से किया था। नेता जिसकी कोई खानदानी पॉलिटिकल परंपरा नहीं थी, जिसके पिता एक बिजनेसमैन थे। नेता जिसने अपनी राजनीति की शुरुआत गलियों में पोस्टर चिपकाने से की थी। नेता जिसे लोग भारतीय जनता पार्टी का अश्वमेध का घोड़ा कहते हैं। नेता जो Narendra Modi को सबसे करीब से जानता है। नेता जिसको जब कोई फोन करता है तो सामने से आवाज आती है, हाँ अमित।
जी हाँ, सही पहुंच रहे हैं आप, ये नाम है अमित भाई शाह। कहा जाता है गुजरात के गलियारों में ऐसे चर्चे हैं कि सन 1990 के आसपास के इलाके में ही अहमदाबाद के एक रेलवे स्टेशन के किनारे के रेस्टोरेंट में बैठ के Narendra Modi और अमित शाह खाना खा रहे थे और खाना खाने के दौरान ही अमित शाह ने Narendra Modi से कहा कि भाई तुम एक दिन प्रधानमंत्री बनोगे और बनाऊंगा मैं। अब ये अमित शाह की भविष्यवाणी कह लीजिए या संकल्प। और हाँ, मैंने जो शुरू में कहा था वो याद रखिएगा। अमित शाह का नाम सुनने पर आपको कैसा लगा ये जरूर कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइएगा मुझे। देता हूं विदा, मिलता हूं Politics के किसी नए।